पुलिस ने कहा कि रविवार 24 नवंबर 2024 को बरेली में एक आंशिक रूप से निर्मित पुल से रामगंगा नदी में एक कार गिरने से तीन लोगों की मौत हो गई। उन्हें संदेह है कि चालक को नेविगेशन सिस्टम द्वारा गुमराह किया गया था, जिससे वह असुरक्षित मार्ग पर चला गया। उन्होंने बताया कि यह दुर्घटना सुबह करीब 10 बजे खालपुर दातागंज मार्ग पर उस समय हुई जब पीड़ित बरेली से बदायूं जिले के दातागंज जा रहे थे। सर्किल ऑफिसर आशुतोष शिवम ने कहा, इस साल की शुरुआत में बाढ़ के कारण पुल का अगला हिस्सा नदी में गिर गया था, लेकिन इस बदलाव को सिस्टम में अपडेट नहीं किया गया था। पुलिस ने बताया कि ड्राइवर नेविगेशन सिस्टम का उपयोग कर रहा था, उसे यह एहसास नहीं हुआ कि पुल असुरक्षित है और उसने कार को क्षतिग्रस्त हिस्से से उतार दिया। श्री शिवम ने बताया कि क्षतिग्रस्त पुल के रास्ते पर कोई सुरक्षा अवरोधक या चेतावनी संकेत नहीं थे, जिसके कारण यह घातक दुर्घटना हुई। सूचना मिलने पर फरीदपुर, बरेली और दातागंज थाने की पुलिस टीमें मौके पर पहुंचीं और वाहन तथा शवों को नदी से बाहर निकाला। क्षेत्राधिकारी ने बताया कि शवों को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया है। मामले की आगे की जांच जारी है।
Thanks you for watching the video and don't forget to subscribe to my channel to stay updated on educational videos and other contents.